आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है BTEUP DIGITAL EDUCATION में और एक बड़ी अपडेट लेके आ चुके हैं scholarship से रिलेटेड। दोस्तों scholarship की जो लास्ट डेट है उसको लेके सभी छात्रों के मन में लगातार दुविधा बनी हुई है और उनके दिमाग में क्वेश्चन चल रहा है कि कहीं उनका scholarship अप्लाई करने से फॉर्म रह ना जाए। तो यहाँ पे आज हम बात करेंगे scholarship के रिवाइज डेट के बारे में और उसके बाद scholarship की लास्ट डेट कब है इससे रिलेटेड जानकारी हम लेंगे। इसके साथ साथ हम जानेंगे कि गत वर्ष के रिजल्ट में आपको क्या फिल करना है, पास या प्रमोटेड। तो वहाँ पे ऑप्शन इस बार दे रहा है पास या प्रमोटेड। तो ऐसे बहुत सारे छात्रों का जो है लगातार क्वेश्चन आ रहा है क्योंकि पिछले सत्र के जो बच्चे हैं उनको प्रमोट किया गया है। तो ऐसे में ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको सारी जानकारियाँ मिल जाएंगी कि कब तक आपको फॉर्म को अप्लाई कर लेना है और कैसे रिवाइज डे रिवाइज जो आया है, फिर से जो आपका टाइम टेबल जारी हुआ है scholarship से रिलेटेड वो क्या है और किसके लिए जारी किया गया है, तो सारी जानकारियाँ। इसके साथ साथ ये भी हम बात करेंगे कि जो scholarship की अभी तक लास्ट डेट है उसमें क्या कोई परिवर्तन होने की संभावना है या नहीं। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहे ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले बताना चाहेंगे दोस्तों, अगर आप polytechnic या BTEUP से जुड़े हुए हैं तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलने वाला है इससे रिलेटेड ढेरों जानकारियाँ, आपको हर एक जानकारी मिलने वाली है। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हम आ जाते हैं, जी हाँ, यहाँ scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट पे, और उससे पहले आपको नोटिस दिखाई देते हैं जो रिवाइज्ड नोटिस जारी हुई है उसको हम तो यहाँ पे आपको हम दिखा रहे हैं जो रिवाइज्ड नोटिस scholarship से रिलेटेड जारी की गई है। जी हाँ, ये देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन है scholarship से रिलेटेड जो हाल ही में जारी हुई है। ये नोटिस है, रिवाइज्ड नोटिस है और ये तेरह अक्टूबर को जारी किया गया है, देख सकते हैं। और यहाँ पे डेट को बढ़ाए जाने के संबंध में है कि वित्तीय वर्ष शैक्षिक सत्र 2020-21 के में पूर्व दसम छात्रवृत्ति कक्षा 9 और 10 कक्षाओं से संबंधित पाठ्यक्रम का मास्टर डाटाबेस तैयार करने, सत्यापन लॉक करने एवं छात्रों को छात्रवृत्ति आवेदन से वितरण हेतु संशोधित समय सारणी निर्गत किए जाने के संबंध में, तो सारी चीज़ें ये है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इनकी डेट जो थी पहले, यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि कक्षा 9 और 10 के अवशेष नवीन यानी फ्रेश और नवीनीकरण यानी रिन्यूअल के छात्रों को अप्लाई करने हेतु तो पहले 24 जुलाई से 12 अक्टूबर तक का था, ये लास्ट डेट 12 अक्टूबर था, लेकिन इसे बढ़ा के जो है 24 जुलाई से 1 दिसंबर तक कर दिया गया है। तो जो रिवाइज डेट ये आया है ये अभी नाइन्थ और टेंथ के लिए केवल जारी किया गया है। सबसे पहले आपको एक कंफर्म कर देना चाहेंगे, ये केवल नाइन्थ और टेंथ के लिए है। और दोस्तों BTEUP के छात्र जो भी अप्लाई करेंगे, चाहे वो डी फार्मेसी के हों या फिर इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के हों, तो उनको जो है टेन प्लस टू यानी इंटरमीडिएट यहाँ पे जो अप्लाई करना है यहाँ पे scholarship से रिलेटेड, यहाँ पे आपको दिखा दें तो सबसे पहले यहाँ पे साइट पे आ जाते हैं ऑफिशियल और ओपन कर लेते हैं। तो इनको ऐसा नहीं है कि ये प्री मैट्रिक वाला फॉर्म नहीं अप्लाई करना है, इनको जो है post matric other than intermediate वाले को अप्लाई करना है। तो उसके लिए जो लास्ट डेट है उस पर अब बात कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले ऑफिशियल साइट पे आ जाते हैं और बात कर लेते हैं कि उसकी लास्ट डेट कब की है। इसके साथ साथ ये भी हम बात करेंगे जो कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं इस बार। तो दोस्तों अगर आपने scholarship का फॉर्म कभी इससे पहले अप्लाई किया होगा तो आप सबको पता होगा कि इनकम सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट और इसके अलावा जो है इस बार जो नया नया लग रहा है वो आधार कार्ड आपका मैंडेटरी कर दिया गया है और साथ साथ आधार कार्ड से आपका एक नंबर लिंक होना अनिवार्य है। और आधार कार्ड और आपके टेंथ के सर्टिफिकेट में सारे डिटेल्स सेम टू सेम होनी चाहिए, यानी आपका नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, अगर उसमें थोड़ा सा भी अंतर रहेगा ना तो आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाओगे, क्योंकि इस बार जो है आधार कार्ड से जो है इसको वेरीफाई किया जा रहा है। ओटीपी आएगा आधार कार्ड से लिंक नंबर पे और उसके बाद ही आपका जो है scholarship का पूरा प्रोसेस कंप्लीट होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं और लास्ट डेट की हम बात करें तो थोड़ा सा नीचे आएंगे हम यहाँ पे और थोड़ा सा नीचे, तो यहाँ पे टाइम टेबल में देख सकते हैं। तो टाइम टेबल में यहाँ दे रखा है कि संस्थाओं में यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि जो है छात्रों द्वारा ऑनलाइन आवेदन पूर्ण करना एक, जी हाँ दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हम सेशन 2022 और 2021 यानी यहाँ पे 2021 की अगर टाइम टेबल की बात करें तो यहाँ पे अगर इनके अंतिम डेट की पूर्व दशम की बात करें तो छात्रों द्वारा ऑनलाइन आवेदन पूर्ण करने की जो अंतिम तिथि है वो 1 दिसंबर 2020 है, बढ़ा के 1 दिसंबर 2020 कर दिया गया है। लेकिन जो दसमोत्तर है यानी polytechnic के जो भी छात्र अप्लाई करेंगे चाहे डी फार्मा के या फिर इंजीनियरिंग के, उन्हें दसमोत्तर का ही फॉर्म अप्लाई करना है। तो उसके लिए जो लास्ट डेट है पाँच ग्यारह यानी पाँच नवंबर है। तो दोस्तों अभी तक इसमें कोई भी फेरबदल नहीं किया गया है, ऐसा नहीं है कि इसमें आपका परिवर्तन किया गया, हालांकि इसमें चांसेस बहुत ज़्यादा है, नाइन्टी परसेंट चांसेस हैं कि ये डेट एक्सटेंड होगा, लेकिन आपको इससे पहले ही फॉर्म को अप्लाई कर लेना है। अभी आपके पास टाइम है पाँच दिनों का लगभग, तो आप जल्दी जल्दी से फॉर्म को अप्लाई कर लीजिए, सारी चीज़ें जो है आपको अप्लाई कर लेना है। और संस्थाओं की बात करें कि संस्थाओं में कब तक आपको जमा करना है तो उन्नीस ग्यारह यानी उन्नीस नवंबर तक आपके लिए टाइम रहेगा। तो मतलब आपको केवल फाइनल सबमिट कर लेना है यहाँ पे जल्दी से जल्दी पाँच तारीख तक फॉर्म को अप्लाई करके, और उसके बाद जो है संस्था के लिए वो आप बाद में भी प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं उन्नीस ग्यारह तक, तो उसके लिए आपको टाइम मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको फॉर्म को जल्दी से जल्दी अप्लाई कर लेना है। और लास्ट डेट की हम बात करें तो ये पाँच ग्यारह है अभी तक, और जैसे ही कोई डेट एक्सटेंड होती है इससे रिलेटेड तो आपको सबसे पहले यहाँ पे अपडेट किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों एक और क्वेश्चन जो कॉमन क्वेश्चन चल रहा है इस टाइम सभी छात्रों के मन में, कि वो जब यहाँ पे गत वर्ष के प्राप्तांक फिल करते हैं, आ गए हैं यहाँ पे हम सब फॉर्म पे, एक फॉर्म को ओपन किए हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे जब हम गत वर्ष की डिटेल फिल करने के लिए आएंगे तो यहाँ पे टिक करेंगे तो इसमें ये कुछ ऑप्शन दे रहा है। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा जो फर्स्ट ईयर के छात्र हैं जिन्होंने फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है तो उनको तो प्रमोट किया नहीं गया है, उनके तो इंटरमीडिएट के बेस पे उनका एडमिशन, इंटरमीडिएट का रिजल्ट लास्ट ईयर का रिजल्ट इंटरमीडिएट करा होगा या टेंथ करा होगा, तो उन्हें तो पास सेलेक्ट करना है। यहाँ पे तीन ऑप्शन दे रखे हैं, पास, प्रमोटेड और रिजल्ट एट नॉट डिक्लेयर्ड. तो कई ऐसे छात्रों का कमेंट भी आया है कि उनके रिजल्ट नहीं डिक्लेयर किए गए, हालांकि वो BTEUP के छात्र नहीं थे, अन्य यूनिवर्सिटीज़ के थे। तो अगर रिजल्ट नहीं डिक्लेयर्ड किया गया है तो आपको रिजल्ट एट नॉट डिक्लेयर्ड पे टिक करना है और प्राप्तांक में अपना जो लास्ट ईयर का हो, मतलब इससे पहले का जो भी आपका प्राप्तांक हो वो प्राप्तांक और पूर्णांक इंटर करके आपको सबमिट करना है। इसके साथ साथ हमारे BTEUP के छात्र क्या करेंगे, जो प्रमोट हुए हैं उन सभी छात्रों को प्रमोटेड सेलेक्ट करना है, पास नहीं सेलेक्ट करना है, प्रमोटेड सेलेक्ट करना है। ये बात ध्यान में रखेंगे, आपको प्रमोटेड सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे पास तो उन छात्रों के लिए है जिनका जो एग्ज़ाम दिए हैं और जिनको प्रमोट किया गया उन्हें प्रमोटेड सेलेक्ट करना है। और इसके बाद संस्थाओं पे ज़रूर जाके आप अपने फॉर्म को चेक करवा लें एक, और इस बात को आप अच्छे से दिमाग में बिठा लें, क्योंकि इसमें अगर कहीं पे भी कोई त्रुटि होती है तो आपका scholarship जो है खतरे में पड़ सकता है, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे प्रमोटेड सेलेक्ट करेंगे और वार्षिक प्रणाली ये सारी चीज़ें, और आपके यहाँ पे आपका सेमेस्टर होगा तो सेमेस्टर प्रणाली आप सेलेक्ट करेंगे और गत वर्ष का प्राप्तांक क्या रहा है तो वार्षिक परीक्षा के अंक प्रणाली पे रहा होगा या फिर तो आपका अंक प्रणाली पे है, संस्था का पूर्णांक यहाँ पे दिया रहेगा। आपको गत वर्ष का प्राप्तांक जो है फिल कर लेना है, यानी जो इस सेमेस्टर में आपका रिजल्ट जो भी आया होगा उसके अलावा उसका पूर्णांक और ये सारी डिटेल्स फिल करके आपको सबमिट कर देना है। तो दोस्तों जल्दी जल्दी से फॉर्म को अप्लाई कर लीजिए। अगर फिर भी कहीं पे कोई इशू आ रहा है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। आपका जो है हर एक कमेंट हमारे लिए बहुत कीमती है और सभी का रिप्लाई हम देने का प्रयास करते हैं। किन्हीं कारणवश अगर नहीं दे मिल रहा है तुरंत आपके कमेंट का रिप्लाई तो आपको ट्राई करते हैं विद इन ट्वेंटी फोर आवर मिल जाए और वो आपको रिप्लाई मिल भी जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। नमस्कार, और कोई भी इशू हो तो कमेंट ज़रूर करें। ओके दोस्तों, बाय बाय।